इसे राम चंदर जी का व्यक्तित इतना बड़ा है उनके नाम से लोग रायनीतिक फायदा उठाएं यह खलत पार समाजवादी पार्टी के नेता राम चंदर जी को बीजेबी के नेताओं से जादा मानते समाजवादी पार्टी को नेताओं समेद अन्य विशिष्ट लोगों को आमंत्रत क्या जा रहा है इसी बीच सपा के मुरदबाद से सांसद स्टी हसन का बड़ा बयान सामने आया है उन्होंने वीजेबी पर हमला बोलते हुए कहा है कि भगवान राम के नाम से राज्रतिक फायदा उठाना गलत है राम के नाम को लेकर वोटों का ध्रुविकरण और राश्रतिकरण किया ज़ा रहा है देगे यह हकीकत है कि राम चंदर जी का व्यक्ति तो इतना बड़ा है और उनके नाम से लोग राज्रतिक फाइदा उठाएं यह गलत बात है उनके डेगुरम के खिलाफ है यह बात कि आप उनका नाम लेकिए अपने वोटों को दुब कराण करें लोगों के उपाँ जल्म करें मस्जिदें तोड़ दें यह सब कुछ करें तो रायनीती कराण तो भी करी रहें तो राम चंदर जी की तो मानने ता जैसे आप हिंदू मांते कि वो तो कणकण में हैं है तो हम तो यह मानते हैं कि यह रायनीती करणा नहीं हो नचाहिए लेकिन कहीं अधले आस्थाएं भी है आदमी यह नसोचे कि अगर यह लोग हैं तो सारा राम चंदर जी सिर्फ इनी के हैं वो तो सब के हैं, पूरे हिंदुस्तान के हैं, मुसल्मान भी उनकी इज़त करते हैं, इतराम करते हैं, तो वो अगर जाए और अपनी आस्था से जाएं तो इसमें हरज भी नहीं है साथी आयोध्य से अगर सपा के बड़े नेताओं को न्योता मिलता है, तो क्या वो जाएंगे? इस सवाल पर सांसर देस्टी हसन ने कहा कि वो जरूर जाएंगे, सपा के नेता बीजेपी से ज़्यादा भगवान राम को मानते हैं इसी बीट सानातन के खिलाफ स्वामी प्रसाद मौरे के बयान को लेकर सपा सांसर ने कहा कि ये उनका निजी बयान है इससे सपा का कोई लेना देना नहीं है, सानातन धर्म एक प्राचीन धर्म है लेकिन जहां पे उनको कोई कमी दिखती होती है तो अपनी निजी राय दे देते हैं वो उनका मतलब सामाजवादी से कुछ लेना देना नहीं है सपा सांसर ने कहा कि सानातन धर्म प्राचीन धर्म होर स्वामी प्रसाद भी खुद एक अच्छे हिंदू है लेकिन जहां उनको कमी दिखती है तो वो निजी राय दे देते हैं तो उनका मतलब सामाजवादी पाजी से कुछ लेना देना नहीं है